दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों rajnitivigyan जिसे Political Science भी कहते हैं, उसकी थ्योरेटिकल क्लासेस के अंतर्गत राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांतों को हम सभी लोग पढ़ रहे हैं और उसी के अंतर्गत आज हम लोग पढ़ेंगे राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत को विस्तार पूर्वक, जिसके अंतर्गत हम समझेंगे सामाजिक समझौते के सिद्धांत का अर्थ, उसकी मान्यताएं, उसकी आलोचना किन आधारों पर की जाती है एवं उसका महत्व क्या है। सभी कुछ डिटेल्ड से इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये वीडियो सीरीज जो शुरू की गई है थ्योरेटिकल क्लासेस की, इसके बेसिक कॉन्सेप्ट के हैंड रिटन नोट्स आप सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए जा रहे हैं और उसके लिए आप सभी लोगों को TELEGRAM CHANNEL से ज्वाइन करना है और TELEGRAM CHANNEL और TGT PGT Reminder Series की प्लेलिस्ट और Political Science की प्रैक्टिस सेट की प्लेलिस्ट लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी गई, वहां से सारी चीजें आप चेकआउट कर सकते हैं और TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो साथियों ये वीडियो आप सभी के आगामी परीक्षाओं जैसे TGT, PGT, LT grade, शिक्षक भर्ती, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता भर्ती, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज भर्ती, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती, नेट जेआरएफ, केंद्रीय विद्यालय संगठन, सभी की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो में अंत तक बने रहें और प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट जारी रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज के वीडियो में राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत को विस्तार पूर्वक। तो इससे पहले हमने आप सभी लोगों के साथ राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत और शक्ति के सिद्धांत का डिटेल्ड वीडियो डिस्कस किया है। अगर आपने अभी तक उन वीडियोज को नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर के और Political Science या rajnitivigyan के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है वहां पे थ्योरेटिकल क्लासेस विस्तार पूर्वक डिस्कस की गई हैं और उसे आप विजिट कर सकते हैं। आज की ये वीडियो काफी अच्छे तरीके से आप सभी को समझाने का प्रयास करेंगे राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत को। साथियों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसको अन्य किन नामों से जाना जाता है। तो इसे सामाजिक संविदा का सिद्धांत भी कहा जाता है, वहीं इसे केवल संविदा के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है और अनुबंध के सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत के अन्य नामों की बात करते हैं तो सामाजिक संविदा सिद्धांत, केवल संविदा का सिद्धांत और अनुबंध का सिद्धांत, ये इसके अन्य नाम हैं। और आप सभी को बता दें अंग्रेजी में इसे social contract theory के नाम से भी जाना जाता है।
वहीं अब बात कर लेते हैं इसके प्रमुख समर्थकों की। तो इसके जो प्रमुख समर्थक हैं उसमें सोफिस्ट विचारक आते हैं Mangold, Thomas Aquinas, Richard Hooker, Hugo Grotius, Wolff, Kant, Blackstone, Spinoza, Althusius, Rawls, भारतीय विचारक कौटिल्य आदि जो हैं राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत के प्रमुख समर्थकों में इनका नाम आता है। वहीं आपकी बात कर लें तो इस सिद्धांत के सबसे प्रबल समर्थक और प्रतिपादक जो हैं वो हॉब्स लॉक रूसो की जोड़ी है। यानी हॉब्स लॉक रूसो ने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। इनके बारे में कहा जाता है कि ये प्रमुख संविदावादी विचारक हैं और इन्होंने इस सिद्धांत को वैज्ञानिक एवं विधिवत तरीके से प्रतिपादित किया है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि राज्य के सामाजिक समझौते सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? तो हॉब्स लॉक रूसो, ये तीनों ऐसे विचारक हैं जिन्होंने राज्य के उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। वहीं अब समझ लेते हैं कि राज्य की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत क्या मानता है। तो आप सभी को बता दें, इस सिद्धांत के अनुसार राज्य दैवीय न होकर एक मानवीय संस्था है जिसका निर्माण व्यक्तियों द्वारा पारस्परिक समझौते के आधार पर किया गया है। अथवा हम इस तरीके से भी इसको समझ सकते हैं कि राज्य की उत्पत्ति जो है उस सामाजिक समझौते के द्वारा हुई है। यह सिद्धांत ऐसा मानता है। इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं कि यह सिद्धांत जो है सामाजिक समझौते का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है और आप सभी लोग जानते हैं कि इस सिद्धांत का प्रतिपादन हॉब्स लॉक रूसो के द्वारा राज्य की उत्पत्ति के दैवी सिद्धांत के विरोध में किया गया था। किस सिद्धांत के विरोध में किया गया? दैवी सिद्धांत के विरोध में किया गया था। यह सिद्धांत मानता है कि राज्य ईश्वरीय संस्था न होकर एक मानवीय संस्था है और जो samjhauta सिद्धांत है ये राज्य का निर्माण व्यक्तियों के पारस्परिक समझौते द्वारा किया गया है, ऐसा मानता है। समझौते से पूर्व जो थे सभी व्यक्ति समाज के प्राकृतिक अवस्था में थे, रहते थे सभी व्यक्ति। और क्या हुआ कि कोई कारण रहे होंगे, किन्हीं कारणों से व्यक्तियों ने प्राकृतिक अवस्था को त्याग कर समझौते द्वारा राजनीतिक समाज की रचना की और इस समझौते से व्यक्तियों को सामाजिक अधिकार भी प्राप्त हुए। तो कुल मिलाकर के ये चीजें यही स्पष्ट कर रही हैं कि सामाजिक समझौते का सिद्धांत जब लागू हुआ उससे पहले जो व्यक्ति थे वो सभी प्राकृतिक अवस्था में रहते थे और राज्य जैसी कोई संस्था विद्यमान नहीं थी।
वहीं आपको बता दें, लीकाक महोदय जो हैं इस समझौते के समर्थन में लिखते हैं कि राज्य व्यक्तियों के स्वार्थों द्वारा चालित एक ऐसे आदान प्रदान का परिणाम था जिससे व्यक्तियों ने उत्तरदायित्वों के बदले विशेष अधिकार प्राप्त किए थे। वहीं इस समझौते का विकास किस तरीके से होता है उसको जान लेते हैं। तो आप सभी लोग भारत <clears throat> भारतीय परिप्रेक्ष्य में भी इसको डिस्कस करेंगे। वहीं आप सभी को बता दें, यूनान में सोफिस्ट वर्ग ने सर्वप्रथम इस विचार का प्रतिपादन किया और एक इपिक्यूरिन विचारधारा वाले वर्ग तथा रोमन विचारकों द्वारा भी इसका समर्थन किया गया। और वहीं मध्य युग में मेनगोल्ड तथा थॉमस एक्विनास द्वारा भी इसका समर्थन किया गया। वहीं सर्वप्रथम रिचर्ड हुकर ने वैज्ञानिक रूप से समझौते की तर्कपूर्ण व्याख्या प्रस्तुत की। क्या समझौते की तर्कपूर्ण व्याख्या प्रस्तुत की? और डच न्यायाधीश प्रोसियस और पुकेंडोर्फ तथा स्पिनोजा ने इसका समर्थन किया, किंतु इस सिद्धांत का वैज्ञानिक और विधिवत प्रतिपादन संविदावादी विचारक हॉब्स लॉक रूसो के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया है? हॉब्स लॉक रूसो के द्वारा किया गया है। तो कुल मिलाकर के अगर इसे संक्षेप में हम समझना चाहें तो इस सिद्धांत के अनुसार ये चीजें निकलकर सामने आती हैं कि राज्य दैवी यानी ईश्वरी ना होकर एक मानवीय संस्था है, जिसका निर्माण प्राकृतिक अवस्था में रहने वाले मनुष्यों ने मिलकर सबके हित साधने के उद्देश्य से किया था। इस सिद्धांत के अनुसार राज्य का निर्माण मनुष्यों ने अपनी सुविधाओं के लिए किया है। किसके लिए किया है? अपनी सुविधाओं के लिए किया है। वहीं अब राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत की विशेषताएँ या मान्यताओं को देख लेते हैं। इसके जो विशेषताएँ हैं वो ये है कि यह सिद्धांत दैवी सिद्धांत के विरोध में बनाया गया था। दैवी सिद्धांत ये मानता है कि राज्य की उत्पत्ति या निर्माण जो है ईश्वर के द्वारा किया गया है, ईश्वर का जो है कहीं ना कहीं रचना है राज्य, और राजा भी ईश्वर का प्रतिनिधि है। जबकि उसके विरोध में जो है राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया। अगला पॉइंट है राज्य साधन और व्यक्ति साध्य। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस समझौते की कि जो राज्य है वो साधन है और व्यक्ति साध्य है। सामाजिक समझौते सिद्धांत में व्यक्ति को साध्य माना गया है। अगली इसकी विशेषता है, यह सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति का उदारवादी सिद्धांत है। सामाजिक समझौते के सिद्धांत को उदारवादी सिद्धांतों की श्रेणी में रखा जाता है और इस सिद्धांत के अनुसार राज्य एक कृत्रिम संस्था है। कृत्रिम संस्था वह संस्था होती है जिसका निर्माण मनुष्यों के द्वारा किया जाता है। तो ये इसकी विशेषताएँ हैं। आगे और इससे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट को देख लेते हैं।
आगे देख लेते हैं कि इससे से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में यह सिद्धांत अत्यंत महत्वपूर्ण था। प्राचीन यूनान में सबसे पहले सोफिस्ट विचारकों ने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया तथा राज्य को एक कृत्रिम संस्था और किसी समझौते का परिणाम माना था। वहीं ह्यूगो ग्रेसियस ने अपनी पुस्तक on the law of war and peace में इस सिद्धांत का समर्थन करते हुए राज्य को समझौते का परिणाम माना है। यहां से इंपॉर्टेंट ये चीज हो जाती है ह्यूगो ग्रोसियस की पुस्तक का नाम on the law of war and peace, और उसमें इन्होंने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत को कहीं ना कहीं समर्थन दिया है। अगला पॉइंट है, इंग्लैंड में रिचर्ड हुकर ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ एक्सलेस, वहीं रिचर्ड हुकर ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ एक्लेसियास्टिकल में ए, पॉलिटी में यह विचार प्रतिपादित किया कि मनुष्य की प्राकृतिक अवस्था अशांतिपूर्ण और संघर्षमय थी, इसीलिए उन्होंने समझौता किया और राज्य को उत्पन्न किया। तो ह्यूगो ग्रेशियस ने अपनी पुस्तक on the law of war and peace, वहीं इंग्लैंड में रिचर्ड हुकर ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ एक्लेसियास्टिकल पॉलिटी में राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत को समर्थन दिया है। वहीं आधुनिक काल में जॉन रॉल्स ने अपनी पुस्तक द थियरी ऑफ जस्टिस में इस सिद्धांत का समर्थन दिया है। तो कुछ आधुनिक विचारकों ने भी इस सिद्धांत को समर्थन दिया है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत की वैज्ञानिक ढंग से विवेचना करने और इसे लोकप्रिय बनाने वाले प्रमुख विचारकों में इंग्लैंड के हॉब्स, लॉक और फ्रांस के रूसो का नाम आता है। तो कभी भी अगर पूछा जाएगा कि सामाजिक समझौते के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं, तो सामाजिक समझौते सिद्धांत के प्रतिपादक हॉब्स, लॉक और रूसो हैं। इससे पहले जिनके नाम हमने पढ़े हैं वो इसके विकास में कहीं ना कहीं समर्थन देने वाले विचारक थे और प्रतिपादकों में इन्हीं का नाम आएगा। अब देख लेते हैं भारतीय परंपरा में सामाजिक समझौते के सिद्धांत की क्या महत्व है। तो भारतीय परंपरा में सामाजिक समझौते सिद्धांत का दर्शन या झलक कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र में देखने को मिलती है और उन्होंने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में लिखा है कि जब पृथ्वी पर अराजकता थी तो इस अराजकता से निपटने के लिए लोगों ने मिलकर मन को अपना राजा बनाया और उसे अपने अन्न का एक बटे छह भाग एवं व्यापार और स्वर्ण का एक बटे छह भाग देना स्वीकार किया और बदले में शासक ने उनको सुरक्षा का आश्वासन दिया और इस तरीके से एक समझौता बना और जिसके तरीके से राज्य की उत्पत्ति हुई।
अगला इंपॉर्टेंट और नोट पॉइंट देख लेते हैं। नोट पॉइंट है, Hooker, Milton, Grotius, Wolff, Kant, Blackstone, Spinoza ने इस सिद्धांत का समर्थन किया है और इनका नाम हमने पहले भी समर्थकों में पढ़ लिया था। अब देख लेते हैं आगे। और यह सिद्धांत जो है ये राज्य की उत्पत्ति का जो है कहीं न कहीं सबसे विवादास्पद सिद्धांत है। यानी अगर पूछ लिया जाए प्रश्न की राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक विवादास्पद सिद्धांत कौन सा है, तो वह होगा राज्य की उत्पत्ति का सामाजिक समझौते का सिद्धांत। अब इस सिद्धांत के कुछ मूल मान्यताओं को समझ लेते हैं। मूल मान्यताएं क्या होगी इस सिद्धांत की? तो मूल मान्यताएं होंगी, पहली होगी समझौते के पूर्व मानव जीवन का अस्तित्व था तथा उनके बीच ही समझौता हुआ। इसके यह सिद्धांत ये मानता है कि जो ये सामाजिक समझौते का सिद्धांत हुआ है, इससे पहले मानव जीवन था और उसका कहीं ना कहीं तभी उन्हीं के बीच ये समझौता हुआ और राज्य जैसी संस्था निकलकर सामने आई है। अगला पॉइंट है, सामाजिक समझौते के द्वारा राज्य की स्थापना के पूर्व का समय प्राकृतिक अवस्था था और प्राकृतिक अवस्था के संबंध में समझौता सिद्धांत के प्रतिपादकों ने यह सिद्ध किया है कि उनकी जो प्राकृतिक अवस्था थी, समझौते से पूर्व की जो अवस्था थी, वो कहीं न कहीं अच्छी अवस्था नहीं थी और वहां पर जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली अवस्था व्याप्त थी और इसी से छुटकारा पाने के लिए इन सभी ने मिलकर के एक सामाजिक समझौते का निर्माण किया और जिससे राज्य जैसी संस्था निकलकर सामने आई है। वहीं अगली इस सिद्धांत की मान्यता है कि प्राकृतिक अवस्था में विभिन्न कारणों से अनेक असुविधाएं पैदा होने लगी थी, अतः मनुष्यों ने समझौते द्वारा नागरिक समाज और राज्य की स्थापना कर ली। और अगला पॉइंट जो इसकी मान्यताओं पर आधारित है वो ये है कि समझौते के परिणाम स्वरूप नागरिक समाज का निर्माण हुआ, राज्य का जन्म हुआ और प्राकृतिक कानूनों के स्थान पर राज्य के कानून निर्मित हुए। वहीं अगला जो इसकी मान्यता है वो ये है कि सामाजिक समझौता सिद्धांत के अनुसार जिन उद्देश्यों के लिए समझौता किया गया, यदि वह उद्देश्य पूरे नहीं होते तो समझौता तोड़ा जा सकता था। हालांकि इसको लेकर के कुछ विचारकों में कहीं ना कहीं मतभेद है, लेकिन कुछ विचारकों ने समझौता तोड़ने का उद्देश्य व्यक्ति की आत्मरक्षा की प्रवृत्ति को बतलाया है। लॉक के अनुसार प्राकृतिक कानूनों की व्याख्या और क्रियान्वयन तथा रूसो के अनुसार समाज के सामान्य हितों की पूर्ति न होने के स्तर पर समझौते को तोड़ा जा सकता है। तो ये थी सामाजिक समझौते सिद्धांत की प्रमुख मान्यताएं। अब देख लेते हैं सामाजिक समझौते सिद्धांत की प्रमुख आलोचनाएं।
किस आधार पर इस सिद्धांत की आलोचनाएँ की जाती हैं? सबसे पहले देखेंगे कि प्रमुख आलोचक कौन है इसके, और उसके बाद कौन-कौन से आधारों पर इसकी आलोचना की जाती है उसको समझेंगे। तो इस सिद्धांत के प्रमुख आलोचकों में नाम आता है Hume, Bentham, Henry Maine, Plato, अरस्तु, बर्क, पोलक, ग्रीन आदि। ये प्रमुख राजनीतिक विचारक हैं जिन्होंने सामाजिक समझौते के सिद्धांत की आलोचना की है। किन आधारों पर आलोचना की है ये चीज अब देखते हैं। पहला पॉइंट है, यह सिद्धांत अनैतिहासिक है। तो ह्यूम महोदय लिखते हैं कि राज्य की उत्पत्ति का जो सामाजिक समझौता सिद्धांत है ये पूरी तरीके से अनैतिहासिक है। और आपको बता दें जो ह्यूम है इस सिद्धांत के प्रमुख और प्रथम आलोचक हैं। सबसे पहले अगर राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते सिद्धांत की आलोचना किसी ने की है तो ह्यूम महोदय ने की है। तो पहला पॉइंट है कि यह सिद्धांत अनैतिहासिक है और इस आधार पर ह्यूम महोदय आलोचना करते हुए कहते हैं कि शासक और शासित के संबंध के आधार के रूप में समझौता असंगत है, इसका कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं मिलता है और इसलिए यह सिद्धांत जो है पूरी तरीके से अनैतिहासिक है। वहीं दूसरा पॉइंट है जिसके आधार पर इसकी आलोचना की जाती है कि यह सिद्धांत काल्पनिक है। बेंथम महोदय इस पॉइंट के आधार पर इसकी आलोचना करते हुए कहते हैं कि यह सिद्धांत कल्पना पर आधारित है और कल्पना पर आधारित सिद्धांत होने के कारण यह पूरी तरीके से काल्पनिक है। जिस तरीके से इसमें समझौते की बात की गई है उस तरीके से कहीं ना कहीं समझौता नहीं देखने को मिलेगा। अगला पॉइंट जो है जिसके आधार पर आलोचना की जाती है कि प्राकृतिक अवस्था में राजनीतिक चेतना का अभाव था तो समझौता कैसे संभव हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस आधार पर इसकी आलोचना की जाती है। वाहन महोदय इस आधार पर इसकी आलोचना करते हुए कहते हैं कि सामाजिक समझौता सिद्धांत ना तो इतिहास को समझने का उचित साधन है और ना ही किसी ठोस राजनीतिक दर्शन का उदाहरण है। तो इसलिए जब प्राकृतिक अवस्था में सभी मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में थे, वहां पर राजनीतिक चेतना नहीं थी, तो यह समझौता कैसे हुआ? क्योंकि यह समझौता एक तरीके का राजनीतिक समझौता है, क्योंकि इस समझौते के परिणाम स्वरूप राजनीतिक संस्था राज्य का निर्माण होता है, तो यह पूरी तरीके से कहीं ना कहीं असंगत नजर आता है। अगला पॉइंट है प्राकृतिक अवस्था में प्राकृतिक अधिकार की अवधारणा गलत। ग्रीन महोदय इस आधार पर आलोचना करते हुए कहते हैं कि सामाजिक समझौते में जो प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणा है वो पूर्णतः गलत है, क्योंकि अधिकार समाज में ही संभव है, प्राकृतिक अवस्था में नहीं। जैसे अगर कोई जानवर है तो क्या वहां पर वो अपने अधिकारों को जानता है? क्या उसे कोई अधिकार प्राप्त है? जीने मरने तक का अधिकार क्या जानवरों को प्राप्त है? नहीं। तो उसी तरीके से मनुष्य जब प्राकृतिक अवस्था में थे और सभी मनुष्य प्राकृतिक अवस्था में थे, तो जब सभी एक जैसे रहन सहन में रह रहे थे तो उन्हें प्राकृतिक अधिकारों की कल्पना कहीं ना कहीं गलत लगती है और ये जो प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणा है ये तो पूरी तरीके से गलत है। प्राकृतिक अवस्था में ऐसी अवधारणा कहीं नहीं थी और इसी आधार पर ग्रीन महोदय इसकी आलोचना करते हैं। वहीं इस सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति राज्य का संबंध व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, जो कि टोटली गलत है। यह सिद्धांत मानता है कि व्यक्ति और राज्य का संबंध जो है वो व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, जो कि पूर्णतया गलत है। क्या व्यक्ति और राज्य का संबंध व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है? ऐसा नहीं है। और इसी की आलोचना करते हुए बर्क महोदय लिखते हैं कि राज्य मनुष्य का बनाया हुआ खिलौना नहीं है और ना ही वह कोई व्यापारिक कंपनी है कि लाभ के लिए हम उसका सदस्य बनते हैं और लाभ ना होने पर त्याग देते हैं। जैसा आज वर्तमान में आप सभी लोग देखते हैं कि आप नागरिकता को ही ले लीजिए कि ऐसा नहीं है कि आज हम इस राज्य देश की नागरिकता ले लें, उस देश की ले लें और फिर इस देश में लाभ मिलने को हो तो फिर इस देश की नागरिकता ले लें, फिर यहाँ आने हो तो उस देश की नागरिकता ले लें, ऐसा प्रावधान नहीं है। और इस आधार पर बर्क महोदय ने इसकी आलोचना करते हुए तीखे शब्दों में कहा है कि राज्य मनुष्य का बनाया हुआ कोई खिलौना नहीं है और ना ही वह कोई व्यापारिक कंपनी है कि लाभ के लिए हम उसका सदस्य बन जाएं और लाभ ना होने पर उसकी सदस्यता त्याग दें। अगला पॉइंट देखते हैं, सामाजिक समझौते के सिद्धांत का महत्व। तो आप सभी को बता दें कि कोई भी सिद्धांत हो, कोई भी विचारधारा हो, सभी की आलोचना, लाभ हानि सब कुछ होता है। कुछ आधारों पर आलोचना की जाती है तो कुछ आधारों पर उसके महत्व को भी स्पष्ट किया जाता है। तो जो सामाजिक समझौते सिद्धांत के विचारक हैं और उसकी उपयोगिता है, उसके आधार पर इसके महत्व को इंगित करते हुए कहा जा सकता है कि इस सिद्धांत को विकृति इतिहास, विकृति दर्शन और विकृत कानून का नमूना बताया जाता है। लेकिन इतनी आलोचनाओं के बाद भी इस सिद्धांत का राजनीतिक दर्शन में बहुत महत्व है। इस सिद्धांत ने दैवी सिद्धांत का खंडन करके एक राष्ट्रीय राज्य की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया है और इसलिए यह उपयोगी और महत्वपूर्ण हो जाता है। इस सिद्धांत ने उन असंख्य तर्कों को समाप्त कर दिया जो कि धार्मिक मान्यताओं पर आधारित थे, जो राज्य की स्थिति को दयनीय बनाए हुए रखते थे। तो साथियों, ये था राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते का सिद्धांत, जिसके अंतर्गत हमने राज्य की उत्पत्ति के सामाजिक समझौते के सिद्धांत का अर्थ और बेसिक कॉन्सेप्ट समझा है, उसकी मान्यताएं और विशेषताओं को समझा है, उनकी किन आधारों पर आलोचना की जाती है उसको समझा है और उसके महत्व को भी समझ लिया है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें आगे की वीडियो की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो साथियों, ये वीडियो सीरीज आप सभी लोगों के लिए ही शुरू की गई है। इससे पहले TGT PGT reminder series history और Political Science की कंप्लीट कर दी गई है। TGT PGT और एलटी ग्रेड, जीआईसी प्रवक्ता, और असिस्टेंट प्रोफेसर नेट जेआरएफ परीक्षाओं के लिए Political Science Practice Set की सीरीज भी जारी है। प्रत्येक संडे को प्रैक्टिस सीरीज रखी जाती है, आप सभी लोग उसे भी ज्वाइन करें और उसकी भी प्लेलिस्ट चैनल पे बनी है। सारी चीजें आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से चेकआउट कर सकते हैं। और इस क्लास की पीडीएफ अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करें और आप इस पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट वहां से प्राप्त कर सकते हैं। तो साथियों, उम्मीद करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में आप सभी के बीच लेकर के आएंगे हॉब्स के सामाजिक समझौते के सिद्धांत को। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी साथियों का तहे दिल से स्वागत एवं बहुत बहुत धन्यवाद।